करतार सिंग सराबा देश दी अजादी ले जितनिया कुर्पानियां पंजाबिया ने दितियां शायद बाकी सारे पार्तने राल के वीनी दितियां ते सिखख कौम नुँ इस गालदा मान प्राप्त है कि उन्ना देश दी अजादी दे कोल विच सावतों वद गोडिया खा दिया फांसिया ते चड़े काले पानी सजा पुगती ते अपनिया सैंकडे जवानिया जिला विचबडे पे विचबदलिया सिख को अमने किसे सिर एहसान नहीं किता सगों एह उन्ना दा फर्ज सी उन्ना नुप फकर है कि उन्ना अपना फर्ज पूरी शान ना निबाया सब तो पहला अजादी दी लहर बाबा राम सिंग जी ने शुरू किती तेपा में उस दा रोप कुझ वी सी ओहु असल विच सिखां दी अंग्रेजा वुरुद एक लहर सी फिर उस पिछों दुजी वड़ी को मी लहर गदर पाटी दा अंदोलन सी जिस दा मुड अमरिका दे कनेड़ा विच बज्जा कामा गाटा मारुज हास दे कनेड़ा तो परतन नाल लहर नू हुलारा मिलिया ते 1914 पंदरा विच पार्त विचों अंग्रेजा नू हथे आरबांद ताक्त नाल पंजान ली उप्राला होया सेंकडे गदरिया ने बदेशा विचों अपने कमाई दे साधन शाड के पारते आके अजादी दी जोध जगाई ते इस जोध नू जगदे रखन ली अपना लहु दिता कांग्रस दे अजादी दी लडाई ली मेदान विच आउन तो पहला एह अजादी ली एक बहुत बढ़ा हम्बला सी ते सिक कौम नू फकर है के सिरलाथ थूरबिर सिंगा ने इस लेहर विच भी बढ़ा नहीं सोगं बहुत बढ़ा हिस्सा पाया कौम दे जिन्ना बहादर्स बुत्रा ने इस लेहर विच आपा वारया ओना विचों नो जवान करतार सिंग स्राबा वी सी जिसने शोटी उमर विच एक भोत बड़ी लेहर दी अगवाई किती ते जिस दा नाम अजादी दी लहर विच चोटी दे व्याक्तियां विच गिन्या जान्दा है सर्दार करतार सिंग दा जनम 1806 में इसवी नू मंगल सिंग देकार पिंड सराब्बा जिलालो दे आने दे विच हुए माप्या ने निके जे बच्चे नू बड़ा हुशियार चोस्त ते समस्दार अनुपब करके निकी उमर विच ही पिंड दे स्कूल विच पड़न लीबेठा दिता चाटपट ही करतार सिंग ने पिंड दे स्कूल विच नाम पैदा कर लेया ते एथों प्रैमरी पास करांते माप्या ने लोधियाने शेयर पेज दिता पीता जी भोत काट साल अपने होनहार पुत्तर नूँ वददा फलदा वेख सके ते बचपन विच ही एनू शाटके पर लोग सिधार गे लोधियाने विच मीडल पास करली ते फिर अपने रिष्ते दारा नाल पंजाब शाटके उडिसा चलेगे उडिसा विच भी पड़ाई जारी रखी ते मैट्रिक पास करली पड़ाई ता अग्गों जारी रखन दा मोका ना मिल सकेया पर उन्ज अंगरेजी दिया कताबां ते अखवारा रसाले पढ़के सरदार करतार सिंग ने अपनी योगता होर वदाली उडिसा ते बंगाल विच ओना दिना विच काफी जागरत आ जुकी सी ते इस दा करतार सिंग ते वी शोटी उमर विच ही बहुत प्रवाब पया ओना दिना विच सारे पार्त विचों प्रदेशा नू जान ली बहुत लोग त्यार हो रही सन क्योंके जड़े पहला गए सन ओना ने बहुत कमाई किती सी करतार सिंग दे मापया ने इसनू अमरिका जाके बहुत सारा ता नकमाके लिया ओनली किया करतार सिंग पहला ही प्रदेश जात्रा करांदा चावांग सी इसने तुरत त्यारी कार ली ते 1911 दे अखीर विच जोदों के अजे 15 साला लांदा सी अमरिका चला गया जनवरी 1912 इसवी नू करतार सिंग अमरिका दी बंदरगा सान फ्रांसिस्को जा उत्रया एथे अजई कटना बापरी जिसने करतार सिंग सराब्बा दे कोमल ते नोजवान माननू बड़ी साथ मारी ते उसने देश नू अजाद करोंली उपराला करन्दा प्रांद कर लिया जहाज विच्चों सारे मुसाफरां दी पुछ पड़ताल हुई अमरिका सरकारते करमचारियाने हुवरानों ता कुछ नहीं किया पर पार्त विच्चों गे मुसाफरां नो बहुत तांग किता अजद देशान दे मुसाफर शेती वेले करके तोर दिते पर एना पार्तियानों बहुत खजल किता करतार सिंग सराबा ने पुछिया के साड़े नाल अजया वरताओ क्यों किता जा रहा है ता एक होर मसाफर ने जो किसी होर देश दासी व्यांग नाल केहा तुसी गलाम पार्थ देवसनीक हो इसलिए बस उस दा इह वाग करतार सिंग सिराब्बे दे मानते तीर वांग वज्जा उन्हें सोचया कि गुलाम देश देवसनिकां दी किदरे भी इज़त नहीं फिर गुलामी दे संगल पहला तोड़ने चाही देहन ते कुछ होर पिछों करना चाही दा है गुलामी दी लानत खतम करन ली जे खून देना पवे ता इस तोविसन कोच नहीं करना चाही दा विलो कॉंटी विच बहुत बाग सन जिते हिंदुस्तानिया नू फाल तोड़न दा काम आम करके मिल जान दा सी ते इस काम विच कुमाई वी चंगी हो जान दी सी करतार सिंह सरापबा पहला ही ओथे जान ली तुर्या सी इसलिए ओथे ही सिधा गया ते जान देया इसनू काम मिल गया पर ओधा जी हुन काम करन दी था अजाधी लेई कुछ करन नू लोच दा सी कुछ जागरती बंगाल ते उडिसा ने पैदा किती सी कुझ सानफ्रांसिस्को विच अमरिकन अफसरां दे वतीरे ने हलोणया सी ते बाकी अमरिकां दे लोकां दे अजादी ते चौन नाल प्रदान तक सब पदमीयां दे चुने जान दे रवाज ने टुमबिया करतार सिंग ने अपने कुछ साथी हिंदूस्तानिया नालगाल किती ते ओनानू अपने जजबात दसे ओह वेक के हिरान हो गया के बहुत सारे उसे वांग ही मैसूस कर दे ते सोच दे हन पर मुहों गल्ला काट कर दे हन ओन कुछ अजय बंदियां दा भी पता लाग गया जो अंदरों अंदरी कुछ करन ली सोच रही सान उसने ओना देश पकता नाल मेल जोल पैदा करना शुरू कर दिता सरदार पकवान सिंग जलावतन होके एनना दिना विची ही अमरिका पहुँच गे जदों करतार सिंग नू ओना दा पता लगा ता उचेच्चा ओना नाल संपर्क कैम किता ओना नाल मेल मिला अपनाल अजादी दी जोत होर उबरी ते कुछ करन दा जज़बा होर परबल होया अखीर जून 1912 नू जदों के करतार सिंग स्राबबा नू अमरिका आया अज़े 6 मिह नेवी पूरे नहीं सन होये हिंदुस्तानी नोजवाना दी एक मीटिंग बला लई जिस विच करतार सिंग ने दस्या के साड़े नाल प्रदेश विच माड़ा वरताओ इसली है क्योंके असी गुलाम देश दे वसनिक समझे जान दे हां अमरिका दे जिंदगी नाल अपने देश दे जिंदगी दे टाकरा करके समझाया कि इतना वड़ा फरक इसे करके है क्यासी अंगरेज़ा दे गुलाम हां ते एह अजाद देश दे वसनिक अपनी किसमत दे आप मालक हन केहा जानदा है के करतार सिंग जी दी एह पहली राज सी तकरीर सी जो उसने पार्थियां दे एकाठ विच किती इक नोजवान आनदाड़िये गबरू दे जजबात ते दलिलना पर एविचार सुनके सारे चंजोडे गे ती ओनाने स्राब्बे नाल इस गालते समती प्रगट किती के सानू अमरिका आके नीरा अपने ले तानक मोन विच नहीं जुटे रहना चाहिदा सगों देश अजाद क्राउन ली वी कुछ उपराला करना चाहिदा है इसे मीटिंग विच ही फैंसला किता गया के जेडे पारती प्रदेश विच रहन अनना विच अजादी दा परचार किता जाए अनना नू अजाद कराउन ते गुलाम देश दे जीवन विच टाकरा करके अजादी ली कुछ करन वास्ते प्रेर्या जाए एक पासे परचार दी लहर शुरू किती जाए ते दुझे पासे हिंदुस्तानिया नू पहला अमरिका विच टे फिर दुझे देशां विच जथे बंद करके सारी लहर नू एक मुठ किता जाए दुझे देशां विच भी अजादी दी प्रावती दी इच्छा रखन वाले हिंदुस्तानिया ते जथे बंदिया नाल संपर का कैम किता जाए ते सांजा उत्म करन ली रा कड़िया जाए इसे तरह एक मीटिंग नाल जुलो कौंटी दे हिंदुस्ताने जथे बंद हो गए ते अजादी दी लहर दा मुठ बाज गया अस्टोरिया विच 21 अप्रेल 1913 इस्वी नू पाई केसर सिंग दी आरा मिल विच बहुत बड़ा इकाठ होया जिस विच लाला हर्देयाल ते होर आगुआ ने लेक्चर दिते ते हिंदी पैसिफिक एसोसियेशन नाम दी जथे बंदी काइम किते गी इस जथे बंदी दा मनौर्थ पार्त विच थे आरबंद इनकलाब लेंदा यतन निश्चित किता गया इस पार्टी दे परचार ली एक हफ़ता वार अख़वार गदर कड़न दावी इसे मेटिंगम बीच फैंसला होया सर्दार करतार सिंग स्राबबा ने इस इकतरता विच बहुत वादचाड की हिस्सा लेया ते पहली वार ही ओहो अमरिका दे सारे टापूआ दे पार्टियां दे नजरा विच उगगा हो गया जदों अख़वार शुरू किता गया ता पंजाबी विच अख़वार नो तियार करन साइकलो स्टाइल करनते फिर पिछण जाके शापन दा सारा काम वी सरदार करतार सिंग स्राबबा नो सौंपया गया आपने बड़ी मेहनत किती ति अख़वार केवल अमरिका विच ही नहीं सारे दुनिया विच जित्थे विपार्टी वासदेसान पहुंचन लाग पया दसंबर 1913 विच सेक्रामेंट विच हिंदूस्तानिया दीक बोद वड़ी कॉन्फरांस सदीगी कॉन्फरांस विच पार्टी नू सर्ब अमरिकी बनाओंदा फैंसला होया ते इस समय जो ओदेदार आगु चुनेंगे उनना विच सब तों शोटी उमर दा करतार सिंग सराबा सी इसनू करकिंग कमेटी दा मेंबर लेया गया गदर अखवार कटन करके पार्टी दा नाम हिंदी Pacific Association दी था गदर पार्टी में शुहूर हो गया ते इना दी लहर गदर लहर अखवोन लागवी गदर पार्टी नाल कामकर्ण वाले वद्यार्थियाने होर ना हिंदी वद्यार्थियान नालों बखरा रैना शुरू कर दिता अपने बखरे होस्टल दा नाम नलंदा होस्टल रख्या थरदार करतार सिंग सराबा एक पासे आप केर्तवी कारदा सी नाल नाल ओ गदर लेर दियां जिम्मे वारियां भी नबार रहा सी लाला हर देयाल दा अपना हेड़ क्वार्टर करतार सिंग स्राबे दा नलंदा होस्टल दा कमरा ही हुंदा सी एथे ही अखवार लिखे जान्दा ते फिर शपन ली पेज दिता जान्दा डाक भी सारी वद्यार्थी ही लिख दे गल की पार्टी दा दफ्तर तापा में सान फ्रांसिस्को विच होर थां सी पर अमली तोरते सारा काम एथे ही हुंदा सी जद गदर पार्टी ने इनकलाब दी त्यारी शुरू किती ताह थे आरबांद बगावत ते लडाई दे हर खेतर ली काम करना जरूरी सी हवाई लडाई दा काम सरदार करतार सिंग सराब्बे नो सोंप्या गया ते इस कामली ओनु उम्रिका दे पूरभी कंडेवाल पे जया गया करतार सिंग सराब्बा निउयार्क दी एक हवाई जहाज जादी कंपनी विच दाखल हो गया ते जहाज उडान ते मरमत करंदा कम सिख कियाया इस पिच्छों होर पर कराने भी जाना सी पर ना जा सके इस तरह गदर पार्टी विच्छों हवाई जहाज चलोन ते ठीक करंदा कम केवल करतार सिंग सराब्बे नो ही ओंदा सी 1914 विच पहला संसार जो दुशुरू हो गया पार्टी ने एह विचार के के अंगरेज दे जंग विच फस जाननो ही अपनी सट मारंदा वड़ा मौका बना लेया जाए फैंसला किता के अंगरेज जानो हत्यार मंद लड़ाई नाल देश विचों कडन ली शेती हिंदूस्तान पहुंचना चाईदा है एह विचार पास करके पार्टी ने अंगरेज राजवरुद एलानने जंग करन दा फैंसला किता जो 5 अगस्त 1914 दे गदर अखवार विच शाप दिता गया इस पिछों मीटिंग साथ के बापस देश परतन दी व्योंत बनाई जानी सी पर सरदार करतार सिंग चराब बाता इतना उतावला सी कि उसने किसे मीटिंग जा होर फैंसले नुना उडिकिया ते रगवर द्याल गुपता नुनाल लेके साथ गस्त नुही तुर्पया गदरियां विचों उमरिका ते कनेटा तो बापस देश परतन वालयां विच साथों पहला करतार सिंग सी जो उस समय अठारा साल दी उमर्दा लम्मा पतला जवान सी ओ बड़ा मन चला नेडर ते अन्ठक वरकर सी लुदे आने पहुँच के कारना ढहरया ते ओंदियां ही काम विच जोट गया इस तों पिछों ओन वाले बहुत सारे गदरी आगू सरकार ने बंदर गहां ते ही गरिफतार कर ले करतार सिंग सराबा ने एक सियानब किती ते रहा बदल के कोलम्बो वलों होके आया जिस कार के पता ही न लगगा लुदे आने बहुत सारे गदरी गरिफतार कार के ले आन दे गए करतार सिंग सराबा ना नू सड़का ते स्टेशना ते मिल पैंदा ते कई गलना कार लेंदा जित्थे ना नू रख्या जानदा ओथे वी लुकशुप के पोंच जानदा ते कई प्रकार दियां सलाहमा करके तुर जानदा पर पुल्स नू कदे शाकना पैंद दनदा सरदार सौन सिंग पकना जो उस समय गदर पार्टी दे प्रदा आनसान नू भी मिलेया हालां के ओपुल्स दे करड़े पैरे विच सान ओनना नाल सला करके पार्टी दे प्रोग्राम नू सिरे चाड़नली पाजनाट शुरू कर दिती गदर पार्टी दे जडे लीडर बाचके हिंदूस्तान आय सान ओना दी इकतरता साथ के एक कमेटी नियत किती गई जिस दे मुखियां बिच सरदार करतार सिंग सराबबा भी एक सी फैंसला किता गया कि था था मिटिगां करके बारों आय लोकानों जथे बंद किता जाए ते इलाके वार जिम्मे वार नियत किते जान करतार सिंग सराबबा ने बंगाल दे इनकलाबिया नालवी सांज ते वाक्षियत पैदा किती आय परमाना दे चांसी नालस बंद कायम किती बनार्स विच श्री रास ब्यारी बोस दे लुक में अडेदा पता करके ओना नालवी संपर्क कायम किता करतार सिंग स्राबा तेपा एने दा आन सिंग चुग नेatusलामिया हाइ इस्कूल दे आन दे वदयार्थियां बिच बड़ा काम किता ओथों बहुत सारे वदे आर्थी पार्टी दे काम विच आये जो पार्टी दियां लिखता शापण वंडन वाले थामा ते पहुंचान ते सुनेहे पते लैजान विच पार्टी नुँ बड़ा काम दिन्दे रहे फिसरदार करतार सिंग स्राबबा ने शोनियां विच काम किता एक वदे आर्थी नुँ नाल लैके करतार सिंग स्राबबे ने अंबाला मेरेट कानपूर आगरा लहाबाद दिन्नापूर बनार्स ते लखनव आज थामा ते फोज नाल स्वांद बनाए ते ओन्ना अंदर अज सरंदास्क पूर्थले नाल मिलके प्रेस चालू करन्दा यतन किता पर सफलताना हुई पहला लोदे आने ते फिर लोहो और्तों पर्थू प्रेस साइकलो स्टाइल उत्ते गदर दी गोंज दियां जंगी रोचण उनवालियां कवतावा शापियां गयां पांज अगस्त 1914 नू अमरिका विच गदर पार्टी बलनों किता एलाने जांग हजारांदी गिंती विच शापके फोजां पिंडां ते शैरां विच बंडिया गया एह काम करतार सिंग स्राबबा दी निगराने हेट होंदा रहा तेलो दी आने दे वदियार्थियां ने इस विच बड़ा काम किता लोका नू जा देश विच इनकलाव लई तियार कर लिया गया तां फोजी कारवाई लई अथियार एकठे करने ते माया दा प्रवंद करना रह गया सी रकम एकठे करन लई डाके मारन दिव्योंत तियार किते गी एहे डाके ओन्ना सिर्माएदारां देकार मारे जाने सन जो अंगरेज देचोली चुक या देश देगरदार सन डाक्टर मतरा सिंग कोली नू बांब बनोंदा इंचार्ज नियत किता गया इस तरह होर थ्यार लैनली थाने लुटन ते मैगजीना ते कवजा करंदी व्योंत बनाए गई एहे बांब पहला पिंड चब बेवाल ते फर नाब्बे दे रियासत दे एक पिंड विच बांदे रहे बंगाल दे इन कलाबिया नाल ताल मेल पैदा हो चुक्या सी सचिंदरनात साने आलनू श्री रास ब्यारी ने पंजाब दे हलात दा जैजा लैनली पैजया ओने आके सारे हलात वेखे ते दस्या कि अजे तक पंजाब दे इन कलाबिया ने अपना हेड़ कौर्टर काइम नहीं किता एह गुप्त हेड़ कौर्टर शेती बनना चाईदा है अमरिस सर विच दो गुप्त टिकाने हेड़ कौर्टर बना लेगे एह काम सरदार करतार सिंग स्राब्बा ने तुरत किता 25 जनवरी 1915 इसवी नू शिरी रास बेहारी बोस इस लैर दी अगवाई लेई बनार सतों अमरिस सर आगे ओना दे नाल शिरी पिंगले ते शिरी साने आलवी सी ओ पार्टी दा मुख दफ्तर अमरिस सर दी थां लहोर लेगे 12 फरवरी 1915 इसवी नू फैंसला किता गया कि 21 फरवरी नू गदर मचा दिता जाए व्योंत एहे बनाए गई कि 21 फरवरी रात नू मिया मीर ते फ्रोजपूर्दियां शोणियां ते कबजा कर लिया जाए ओदर मेर्ट शोनी विच बगावत करा दिती जाए ते ओठों दी फोजपूर्ज नू नाल लेके दिल्ली ते कबजा कर लिया जाए एह दिन मित के सरदार करतार सिंग सराबा शिरी विश्नु गनेश पिंगले नू नाल लेके अंबाला मेरट लखनौ लहाबाद बनार्स दिन्नापुर ते फैजाबाद गे इस समें अजाद पारतली एक चंडा निश्चित किता गया जो सराबाजी ने सब धामा ते बंडिया इस तरंगे चंडे विच तिन रंग लाल पीला ते सावा सन उपर दो कर पाना दे निशाम सन यों सारा कुछ किता गया कि पंजाब विच बढ़िया इनक लावदा एह पा दाका मारया गया ते सारा काम विगड गया सरकार नों पता लाग गया कि एह डाके बाहरों आये गदरी मार रहे हन डाके विच फड़े काला सिंग लहार ने सारा कुछ दस दिता ते पुल्स नों गदरियां दे अमरिसर केंदर दा भी इस तों पता लाग गया पुल्स ने आ के पता लगा के 21 फरवरी नू गदर मचाया जाना है उसने अमरिसारदी पुलिस नू इतलाह दित्ती के मोची द्रवाजी लहो और देनार एक मकान विच इस समय करतार सिंग स्राबा ते सारे होर लीडर बैठे मीटिंग कर रहे हैं और नो फड़या जा सकता है ओहो 21 फरवरी गदर मचाया उनली प्रोग्राम त्यार कर रहे हैं पुलिस चटपट आगे पर सारे लेडर जा चुक्के सान इसले पुलिस ने शापपाना मारया उन्नी फरवरी नू एक मकान विच्चों किरपाल सिंग ने बहुत सारे गदरी ग्रिपतार करवा दिते एनना ग्रिपतार हो वालया मिच पाई परमानाद चांसी वी शामर सी ओदर उन्नी फरवरी दी रात नू सरदार करतार सिंग स्राब्बा भोथ सारे बंदे नाल लैके फिरोल पुर गड़ितन उत्रया शारा जथा चाद मारी बल चल पेया एनना पास हर्मोनी मसी रा विचो बैरे दी एक गस्ती गार्द नू मिले जो उचेची गदरिया नू फड़न ली फिर रही सी फोज ने पुछिया तंदस्या गया एता रागी जता है जो किसे व्याते किर्तन करन ली जा रहा है जथा एक थांते शाटके करतार सिंग स्राब्बा पाई अर्जन सिंग खुखराना ते हरनाम सिंग स व्योंत दी खबर मिल गई है जिस करके सब देशी फोजांतों हत्यार ले ले गए हन ते उनना दी निगराने किती जा रही है इस तरह उन्नी फरवरी नू फ्रोजपुर्तों ना काम जाब होके सरदार करतार सिंग स्राब्बा बी फरवरी नू लहोर श्री रास प्यारी बो ओस्नू लहोर तों बार कड के जूपी पेस दिता जाए एहे काम वी सरदार करतार सिंग स्राब्वी नू सोंप्या गया। बी दी रात नू करतार सिंग स्राब्बा श्री रास प्यारी बोस नू बंजाबी पशाक पुआ के लहोर स्टेशन तों बनार्स दी गड़ी ओते ही और भी कई गदरी पॉंच गए ते फैंसला किता गया कि इह जतन फेल हो गया है ते पंजाब पर विच पुर्स ने बहुत सारे बर कर फड़ दे हन। इसलिए बार निकड चलिए फैंसला किता गया कि शुबा सरहाद दे अजादी लाकी विच निकड चलिए। फिर जदो शांती हो जाएगी ता आंके काम शुरू कर देंगे रात नूं गड़ी चड़के सरदार करतार सिंग सराबा ते दो साथी लायल पुल चलेगे अथों कुछ पैसे लेके सुबस रहाद विद चलेगे ते अफगानेस्तान दी सरहाद नेड़े मिचनी जाडेरे लाए अजे एहे मिचनी पोंचे सन के अखवारां बिच पढ़ लेया के अफगानेस्तान दी सरकार ने अंगरेज्जान दे कैंते लहोर तो नसकेगे कुछ मुस्लमान वदेयार्थियानों गिरिफतार कर लिया है ता उनना ने अग्गे जानदा प्रोग्राम शट दिता तिन्ना ने बैठ के सला किती के असी अमरिका तो इसली आयसा के देश विच इनकलाब ले उना है पर हुन बार जानदा की लाब क्यों ना पिछे पर चलिये अजे बहुत सारे बंदे अजय हन जो गिरिफतार नहीं हुए उननों इकठे करके नमे सिरियों व्योंत बनाके क्यों ना उपराला किता जाए मिचनीतों ही सरदार करतार सिंग सराबा बापस परत गे एथों सिद्धे सरगोदे दीबार दे चक नमबर पांच विच पहुँ अजे अज़े औन्हाने किसे तो बंदुका लें दी गखल पहला किती सी इसलिए इस आस्ते आये कि बंदुका मिल जानन गियां बंदुका फौद्यकिसे आदमी ने देनी आ सन इस फौद डार साल दार गंडा सिंग सी उसनों सारी गालदा पता लाग गया ति उसने फुर सन इतला देके सद लेया ते एक मकान विच बैठे सरदार करतार सिंग सरब्बा सरदार हरनाम सिंग टुंडी लाट ते सरदार जक्त सिंग रिफतार कर लेगे इस समय अंग्रे सरकार ने ओड़ वायर दे कैन अधे जोर देन ते हिंदूस्तान दे रक्षा दागनून पास किता जिस अधीन देश बक्तानू वादतों वाद सजा दिती जा सागती सी लहोर विच एक श्पैशल टरिव्यूनल नियत किता गया जिस दे तिन जाज सान दो अंग्रेज मिस्टर इर्विन ते मिस्टर एलिस तितिज्जा हिंदूस्तान ने शिवन रायन सी टरिव्यूनल गदरियां देम कदमे लहोर सेंट्रल जेल विच ही सुनदा सी अखवारां वालेयां नू कारवाई नोट करन दी आग्या नहीं सी पुलस ही एक कहानी जीबना के पुलस ने जड़ेगवाँ पेश किते ओना दे ब्याना नो ठीक मनके अदाल्त सजामा दन दी गई पाई करतार सिंग स्राबा नो इस समय कहा गया कि ओ अजे बच्चा है ते इक बाल ना करे ता उसनो छट दिता जावेगा सरदार करतार सिंग स्राबा ने जजज नो उतर दिता कि मैं इस दूस्ट बेगानी हकुमत नो उल्टाउन ली किते हुए कार ना में लोका आके आपनी चमड़े नी बचाउनी चौंदा जजज ने उसनो सोच्चंदा मोका देन ली फैंसना सुनाना एक दिन पिछे पा दिता दुज्य दिन करतार सिंग स्राबा ने एक ब्यान विच केहा मैं रास बिहारी बोस नो मिलें सा ते असाराल के बगावत दी सकीम बनाई सी मेरा सवन्द गदर पार्टी नाल है ते असाराल के बगावत दी सकीम बनाई मैं कई डाकें विच शामल होनदा रहा हाँ मिननू पता है कि मिननू फानसी ज़ा उमर कैदी सजा मिलेगी मैं चौन्दा हाँ कि मिननू फानसी लाया जाए तांके मैं फिर जणम लेके गोरें दी गलामीतों शुटकारा दवान ली उपराला कर सका ज़े मिननू अगला जणम इस तरीदा मेले आ किहा जनना है कि गदैंदा है कि गदरियां विच 0.2 जोश नॉियान दैने वाला करतार सिंग सराबा ली लिए सी कि करतार سिंग सराबा ने कोई पेश नहीं उसने किसे गवाते बहस किती है जेड़ा वकील स्राबा ली पेश होया उसनों भी स्राबा ने बैस करन्दी आग्याने दिती इस तों सिद्ध हुंदा है कि सरकारी गवहां दे बियान ठीक हन अग्य जाके अदाल्त ने लिखिया कि एहे करतार सिंग स्राबा सारे बाग्यान आडों खतरनाक है एहे अपने कित कमाते बड़ा फखर करदा है इसलिए इस ते तरस नहीं किता जा सकदा इसनों मौत दी सजादिती जांदी है मौत दी सजादा हुकम सुनके सरदार करतार सिंग स्राबा दा चेरा एक कदाम खिड गया औनू खुशी हुई कि उपा अर्तमादियां गलामी दे जिंजीरां कि ओकरबाननी करनवालें विच्चों साथनों शोटी उमर दासी ति ओने आपनी जीवन दे साल एमे नी गोए सगों लेखे लाए हन। सुरैन सिंग नू भी फांसी दी सजा दित्ती गई। गदर लैर विच्च पामे होर अनेका देश पकतानू मोत दी सजा मिली पर स्राबा जी दी कृबाननी नू देश कदे निपल सकेगा।